ये स्कूल जो हम लोगों ने अध्या में बनाया है इसका पहला उदेश सिर्फ और सिर्फ बच्चों को अच्छी शिक्षा देना है और ये ख्वाब हमारे पिता जी और हमारे दादा जी और दादी जी के द्वारा देखा गया उनकी इच्छाओं के अनरूपी हमने एक स्कूल बनाया और वो सिर्फ और सिर्फ बेस एजुकेशन शेहर के बच्चों को देना ही उसका मुक्रदेश है जहां तक देखा गया है कि स्कूल में बच्चों को अच्छी शिक्षा कैसे उपलब्ध हो कैसे हम उनको अच्छी एजुकेशन दे पाएं उसके लिए हमें क्या करना चाहिए विजन के साथ ही हमने स्कूल खोला है कि हम अपने स्कूलों में आए हुए बच्चों को बढ़िया से बढ़िया सुधाएं जिसको कहा जाता है सिक्योर्टी एजुकेशन बैस टूप में उनको दे पाएं यही हमारा विजन है हम चाहते है कि आखरी बच्चे को जो लास्ट बेंचर है उसको भी हम फ्रंट बेंच में लेके आए जैपूरिया एक बड़ा नाम है एजुकेशन फील्ड में और भी काफी ब्रांड और भी काफी ऐसे नाम इस देश में हैं क्यों हमारे दुआरा चुना गया हमने इसको दो वज़ों से चुना पहला जैपूरिया टीम के अपने ही काफी मैनेजमेंट कॉलिजेज हैं उनको के फील्ड में अच्छी जानकारी है शायद हम उनके साथ जुड़ने पे यही डिलीवरी आगे भी दे पाएंगे दूसरी एक प्यूब टीम है एक पूरी एक विवस्ता है जहां पे वो हमको एजुकेट कर पा रहे हैं प्येनिंग दे पा रहे हैं और हम उसको डिलीवर कर पा रहे हैं यह शायद दौनों वजे रही हो इनीचली जब इसकुल शुरू हुआ तो हमें यह अंदाजा नहीं था कि जैपुरिया ब्रांट हमको कैसे हल्प करेगा लेकि जब इसकुल शुरू हुआ तो हमने देखा सिंसे स्टर्टिंग इवन वी दौनाट है बिल्डिंग दिखाएं कोई भी प्रोस्पेक्टर दिखाएं हमको इनीचली अड्मिशन हमको प्लब्ध हुए शायद यह ब्रांट का पुल रहा होगा ब्रांट के साथ सा जो सपोर्ट मिलता रहता है जैपुरिया टीम से प्रोस करें पार्ट होता होगा तो हमारी एक्सपेटेशन है यह ब्रांट से जैपुरिया से कि वह हमको अच्छी हमारे टीचर्स को हमारे टीम को अच्छी ट्रेनिंग सुपलब कराएं अच्छे सिस्टम प्रोसेस से उनको एक्यूब कराएं जिससे वह टीचर्स उनी ट्रेनिंग की वजह से उन system process के वय से वो बच्चों को deliver कर पाएं और जो बच्चों को deliver करेंगे तो बच्चे काफी अच्छा आने वाले अपनी जिंदगी में सकसे भी उनको मिलेगा वो रेल्युस को भी समझेंगे और स्कूल का भी नाम होगा और अगर एक स्कूल का नाम होता है, फिरेंचे इस्कूल का नाम होता है तो ब्रांड का साथ में पूरा 50% डोल रहता है तो मेरी expectation है brand से कि वो हमारी school को, हमारी teacher को equipped करें और मेरी अपने school से expectation है कि वो अच्छे बच्चों को produce करें अच्छा stuff produce करें उनको develop करें और वो जिससे आगे जिन्दिगे में सफल हो पाए